नमस्कार, मेरा नाम है अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है हमारे चैनल में। इस वक्त की आपको बड़ी खबर बता रहे हैं जो कि आ रही है देश की राजधानी दिल्ली से। aam aadmi party के मुखिया और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने एक बड़ा ऐलान किया है और ये कहा है कि कुछ लोग फ्री बिजली नहीं लेना चाहते, अब दिल्ली में उन्हीं लोगों को बिजली सब्सिडी मिलेगी जो इसके लिए आवेदन करेंगे। आप आज से आवेदन शुरू कर सकते हैं। तो इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग हम आपको बता रहे हैं, जिस फ्री बिजली पानी को लेकर Arvind Kejriwal पिछले लंबे एक समय से चुनाव प्रचार कर रहे हैं, जहां जहां पर भी चुनाव होते हैं वहां पर दिल्ली का जो फ्री बिजली और फ्री पानी का जो मॉडल है उसको लेकर के Arvind Kejriwal हमेशा एग्रेसिव दिखाई देते हैं, एग्रेसिव मोड पर दिखाई देते हैं। चाहे वो पंजाब की बात हो, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा, हर जगह दिल्ली के फ्री बिजली जो दी जाती है उसको प्रचार प्रसार किया गया। और अभी गुजरात में जिस तरह से चुनाव चल रहा है वहां भी इसी फ्री बिजली पर चुनाव लड़ा जा रहा है। और अब इसी बीच चुनाव से ठीक पहले ऐसा क्या हुआ कि aam aadmi party के मुखिया और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने यह ऐलान किया कि अब जो है फ्री सब्सिडी नहीं दी जाएगी, केवल जो लोग आवेदन देंगे उन्हीं को फ्री सब्सिडी दी जाएगी। इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग है aam aadmi party के लिए, जो फ्री बिजली को लेकर के इतना ज्यादा प्रचार प्रसार करते हैं। अब आखिरकार ऐसा क्या हो गया कि ये सब्सिडी जो है वो बंद करने जा रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि कुछ महीने पहले से ही भारतीय जनता पार्टी हमलावर है और अब इसी बीच aam aadmi party का ये फ्री बिजली का जो मॉडल है इसको लेकर अगर आपको हम पूरी विस्तृत जानकारी दें तो मात्र 200 यूनिट ही फ्री बिजली दी जाती थी। लेकिन आप कहीं पर भी अगर Arvind Kejriwal की स्टेटमेंट सुनेंगे तो वहां पर यही कहा जाता था कि हमने दिल्ली में फ्री बिजली दी, फ्री पानी दिया। लेकिन इसकी सच्चाई यह है कि मात्र 200 यूनिट तक ये फ्री बिजली मुहैया करवाई जाती थी। 200 यूनिट से जैसे ही एक यूनिट भी ज्यादा होगा तो आप जो है फ्री बिजली पाने के हकदार नहीं है। तो पहले से भी ऐसा होता है कि लोगों के हजारों रुपए बिल आते रहे हैं, लेकिन हमेशा से यही कहा गया है aam aadmi party की तरफ से कि हमने फ्री बिजली बांटी। लेकिन सच्चाई यह है अगर 200 यूनिट से कम थे तो ही वो फ्री बिजली का प्रावधान आपको मिलता था, जो कि गर्मियों के मौसम में हो पाना बेहद मुश्किल है। हालांकि सर्दियों में भी आजकल अगर बात की जाए तो लोगों के घरों में बिजली से चलने वाले इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं। पहले सिर्फ बिजली पंखा होता था, लेकिन आजकल फ्रिज, एसी, कूलर, वॉशिंग मशीन, तमाम ऐसे इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स हैं जो बिजली से ही चलते हैं। तो यहाँ पर 200 यूनिट से कम एक महीने में बिजली का जो है वो मीटर में आना ये बहुत ही ज़्यादा जो है मुश्किल था। काफ़ी कम लोगों का ही 200 यूनिट से कम बिजली का जो है रिकॉर्ड वो मीटर में आता था और उन्हीं को फ्री बिजली दी जाती थी। एक बड़ा तबका है दिल्ली के अंदर, बड़ी मात्रा में दिल्ली के अंदर लोगों को इस प्रकार की फ्री सुविधा नहीं दी जाती थी। लेकिन अब ये जो ऐलान किया गया है arvind kejriwal की तरफ से, इसके बाद चाहे भारतीय जनता पार्टी हो या फिर सोशल मीडिया हो, उस पर लोग अपनी अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली के सीनियर लीडर सुनील यादव ने इसी मामले को लेकर कहा है, arvind kejriwal के उस पोस्ट को कोट करते हुए सुनील यादव ने कहा कि गलत बोल रहे हो, ये कहो कि बिजली कंपनियों ने आपसे अपना बकाया पैसा मांगा हुआ लेकिन आप नहीं दे पा रहे हो क्योंकि सारा का सारा पैसा तो आप भ्रष्टाचार करने में हड़प गए, विज्ञापनों में उड़ा दिए और बाकी पार्टी के प्रचार में। महंगे बिल तो लोगों के पहले भी आते थे, अब भी आएंगे, ठगी मुबारक हो दिल्ली। तो यहां पर BJP ने भी तंज कसना शुरू कर दिया है कि असल में ये जो सब्सिडी बंद की जा रही है ये इसीलिए क्योंकि दिल्ली में जो कंपनियां काम कर रही हैं, बिजली कंपनियां काम कर रही हैं, वो उनका जो बकाया पैसा है वो aam aadmi party सरकार से, दिल्ली की सरकार से मांग रहे हैं, लेकिन दिल्ली सरकार के पास पैसा नहीं है उनको देने के लिए। तो यहां पर एक और बड़ा आरोप इससे लगाने की कोशिश की जा रही है कि दिल्ली सरकार के पास क्या इतना राजस्व था कि वो जो फ्री कल्चर को लेकर के इतना चल रहे थे कि हम फ्री में ये सब कुछ बांट रहे हैं, लोगों को, गरीबों को बांट रहे हैं, क्या दिल्ली सरकार के पास इस चीज का बजट था? क्योंकि अगर आप देखो arvind kejriwal लगातार अपने बयानों में बोलते आए हैं कि हमने दिल्ली का बजट इतना कम था, कांग्रेस सरकार के समय जब शीला दीक्षित मुख्यमंत्री थी उस समय दिल्ली का बजट काफी कम था, हमने इस बजट को आकर के दोगुना तिगुना कर दिया, इतना ज्यादा हजारों करोड़ रुपए हमने इसका बजट बढ़ा दिया। अगर बजट इतना बढ़ गया पिछली सरकारों की तुलना में तो फिर जो ये फ्री बिजली दी जा रही थी अब इसकी सुविधा एकदम से क्यों बंद की जा रही है, क्यों इसकी सब्सिडी को बंद किया जा रहा है? यहां पर बड़े सवाल उठते हैं aam aadmi party के लिए, arvind kejriwal के लिए। तो वहीं अगर बात की जाए सोशल मीडिया पर यूजर्स जो है निशाना बना रहे हैं अब arvind kejriwal को। दरअसल एक लेटर सोशल मीडिया पर फ्लोट हो रहा है जिसमें लिखा गया है, arvind kejriwal का फोटो लगा है और उसमें आगे लिखा गया है कि प्रिय उपभोक्ता, 2015 में दिल्ली में नई सरकार बनने के बाद से अभी तक आपको बिजली बिलों में छूट दी गई। अब यह निर्णय लिया गया है कि अक्टूबर 2022 से यह छूट उन्हीं लोगों को दी जाएगी जो इसके लिए आवेदन करेंगे। यदि आप चाहते हैं कि बिजली बिलों में आपको छूट मिलती रहे तो आप निम्नलिखित जानकारी उपलब्ध करवाएं। आपका arvind kejriwal, मुख्यमंत्री दिल्ली। तो यहां पर arvind kejriwal ने एक मैसेज छोड़ा है कि आपको जानकारी उपलब्ध करवानी होगी, निम्नलिखित जो जानकारी रहेगी, अगर आपको सब्सिडी चाहिए, दिल्ली में बिजली की सब्सिडी चाहिए तो आपको वो उपलब्ध करवानी पड़ेगी। उसके बावजूद आपको मात्र 200 यूनिट ही बिजली की सब्सिडी मिलेगी। तो यहां पर अगर बात करें राजनीतिक विशेषज्ञों की तो उनका मानना है कि अगर किसी को सब्सिडी नहीं चाहिए तो उनका फॉर्म जो है यहां पर फिल करवाना चाहिए था, उन लोगों से आवेदन मंगाने चाहिए थे कि जिनको फ्री बिजली नहीं चाहिए। यहां पर जिस जिसको फ्री बिजली चाहिए उसको जो है आवेदन के लिए बुलाना, उससे डॉक्यूमेंटेशन करना, तो कहीं ना कहीं इसमें धांधली हो सकती है, एक और बड़े घोटाले की तरफ बढ़ सकती है aam aadmi party की सरकार। तमाम राजनीतिक विशेषज्ञों का यह मानना है कि इससे भ्रष्टाचार फिर से बढ़ सकता है, इससे दलाली को बढ़ावा मिल सकता है, क्योंकि अगर दोबारा से लोग जाएंगे, लाइनों में लगेंगे, अपनी डॉक्यूमेंटेशन दिखाएंगे, कोई ना कोई उसमें कमियां रहती हैं, कोई ना कोई खामियां रहती हैं, जैसे सीए नंबर को लेकर के कहा जाता है। आप सोशल मीडिया पर देखें तमाम लोग अपनी कंप्लेन दायर कर रहे हैं, लेकिन दिल्ली का जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है वो उनके मसलों को नहीं सुलझा पा रहा। पहले से ही अगर मसलों को नहीं सुलझा पा रहा तो अब ये पूरी दिल्ली को जो लाइनों में लगना पड़ेगा, जो arvind kejriwal कहते हैं कि अब जिस जिसको फ्री बिजली चाहिए वो आकर के लाइनों में लगे, आवेदन करे, तो आने वाले समय में कितनी दिक्कत यहां पर दिल्ली वासियों को हो सकती है। यहां पर अगर कहा जाए तो क्या जिस भ्रष्टाचार को लेकर हमेशा से arvind kejriwal बोलते हैं, क्या ये जो नया अब उन्होंने ये इसमें दिल्ली के लिए, दिल्ली के लोगों के लिए जो चीज लेकर के आए हैं कि आप आवेदन कीजिए कि आपको फ्री बिजली चाहिए, तो क्या इसमें भ्रष्टाचार को रोक पाएंगे arvind kejriwal? वहीं अगर यूजर्स की बात करें तो यूजर्स अपनी प्रतिक्रिया, सोशल मीडिया यूजर्स अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं कि पिछले एक यूजर का कहना है कि पिछले ढाई साल से उनके घर पर ताला लगा है, लेकिन फिर भी पिछले महीने लगभग चार हजार बिल आया, इस महीने सात सौ रुपये बिल आया, तो अगर दो सौ यूनिट फ्री बिजली है, वहां पर बिजली का इस्तेमाल नहीं हो रहा, तो फिर ये बिल किस तरह से आ रहा है? वहीं कुछ लोगों का कहना है कि जनता को बेवकूफ क्यों बनाते हो, जनता क्यों आवेदन दे सब्सिडी के लिए, जिसे फ्री बिजली नहीं चाहिए वो लिख कर देगा बस। तो यहां तमाम प्रतिक्रिया लोगों की आ रही है कि ये गलत जो है एक्शन लिया गया है दिल्ली सरकार की तरफ से। वहीं कुछ यूजर्स का कहना है कि केजरीवाल जी आपकी फ्री बिजली की योजना का लाभ मिला कैसे, बिजली कंपनियां सब्सिडी लेकर मौज कर रही हैं। तो यहां पर लोग ये भी आरोप लगा रहे हैं कि बिजली कंपनियों को जो है इस समय मौज है सब्सिडी की। वहीं कुछ लोगों का कहना है जो सोशल मीडिया पर पोस्ट किया गया arvind kejriwal की तरफ से कि उसमें पहली लाइन जो लिखी गई है कि कुछ लोग फ्री बिजली नहीं लेना चाहते, वो एकदम झूठ है। आपकी लाइन होनी चाहिए थी कि हम सबको फ्री बिजली नहीं दे पा रहे हैं, हम कंगाल हो चुके हैं। तो यहां पर तमाम लोग ये आरोप भी लगा रहे हैं कि जब इनके पास पैसा नहीं था तो फिर क्यों चुनाव प्रचार में इस तरह से टैक्स पेयर के मनी को गलत तरीके से दिल्ली सरकार उसका जो है इस्तेमाल कर पाई और सही तरीके से जहां इस्तेमाल होना चाहिए था वहां पर यह पैसा नहीं लग पाया, टैक्स पेयर का पैसा नहीं लग पाया। और अब कुछ समय में गुजरात और हिमाचल प्रदेश में चुनाव होने वाला है, तो वहां के लोगों को भी पहले से ही सतर्क किया जा रहा है इन लोगों की तरफ से। सोशल मीडिया पर आ, कुछ ट्वीट आ रहे हैं जिसमें लिखा हुआ है कि गुजरात और हिमाचल प्रदेश वाले लोग देख लें कि कैसे टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ दिल्ली को बिजली मिल रही है। तो जो arvind kejriwal बार बार आकर बोल रहे हैं कि हम आपको फ्री बिजली देंगे, फ्री पानी देंगे, उसमें भी कई सारी टर्म्स एंड कंडीशंस छिपी हो सकती हैं जो आपको अभी तो पता नहीं लगेगा, लेकिन अगर aam aadmi party जहां पर भी जीती है उसके बाद आपको ऐसा देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर 2019-20 इलेक्शन की भी बात की जाए तो उस समय भी पूरा चुनाव इसी फ्री बिजली पानी पर लड़ा गया, लेकिन अभी तो मात्र ढाई साल हुए हैं दिल्ली में सरकार बने हुए और अभी से ही अभी आधा जो है कार्यकाल बाकी है aam aadmi party का, लेकिन ये जो फ्री बिजली को लेकर के वादे किए गए थे उस पर aam aadmi party कहीं ना कहीं बैकफुट पर जाती हुई दिखाई दे रही है। और वहीं अगर बात की जाए अभी डीटीसी को जो है घाटे में बताया जा रहा है, जल बोर्ड को घाटे में बताया जा रहा है, और इसी बीच अब ये बिजली को लेकर के जो नया अब ये प्रावधान लाया गया है कि एक अक्टूबर से इसकी सुविधा दी जाएगी, आप लोग जाकर के इसका आवेदन कीजिए। तो क्या ये जो Arvind Kejriwal की तरफ से फैसला लिया गया है, aam aadmi party की तरफ से फैसला लिया गया है, क्या ये कारगर साबित हो गया नहीं? अब इस पर आपकी क्या राय है कि जो फ्री बिजली पानी को लेकर के हमेशा से चुनाव प्रचार चलता है और अब ये फ्री नहीं मिलेगा, अगर आपको सब्सिडी चाहिए आपको आवेदन करना पड़ेगा, एप्लीकेशन देना पड़ेगा, इसको लेकर आपकी जो भी राय है आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।